दोस्तों किस दिन जन में बच्चे भागशाली होते हैं आप सभी लोगों ने कहीं न कहीं स्कूल में, कॉलेज में, युनिवर्सिटी में, अपनी किताबों में कहीं न कहीं ऐसे प्रश्णतों देखे जरूर होंगे या फिर सुने होंगे कि पूरे भारत में एक सेकंड में कितने बच्चे पैदा होते हैं दुनिया में एक सेकंड में कितने बच्चे पैदा होते हैं किस दिन जन में बच्चे भागशाली होते हैं किस महीने में जन में बच्चे भागशाली होते हैं कौन सा देश है जहां बच्चे पैदा ही नहीं ह उस देश का नाम है वेटिगन सिटी जो की दुनिया का सबसे छोटा सा शहर है और वहाँ पर इसाई धर्म के सर्वोच नेता रहते हैं और वहाँ पुरुश ही रहते हैं इसलिए कोई बच्चा पैदा नहीं होता तो दोस्तों इस वीडियो को अंद तक जरूर देखना तभी आपको इस प्रश्न का जवाब मिल पाएगा हम कितना भी धक कर घर आते हों यदि घर में छोटा सा बच्चा खुशी से आपकी गोद में बैठ कर किलकारियां मारता है तो सारी धकान दूर हो जाती है हर किसी की कहानी में एक इक्षा होती है कि घर में जल्दी से एक बच्चे का जन्म हो जाए और जब जन्म होता है तो हमें उसके भविश्य की चिंता करने लगते हैं पूजा पाठ आदी धर्म अनुष्ठान करते हैं तीर्थ स्थलों में ले जाकर मुंडन संसकार करवाते हैं जोतिशियों से कुंडली बनवा देते हैं ताकि जान सके कि मेरा बच्चा कितना भाग्यशाली होगा दोस्तों आपकी इसी जिग्यासा को शांत करने के लिए हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि किस दिन जन्मा बच्चा कितना भाग्यशाली होगा दोस्तों जोतिश शास्त्र ऐसी विद्या है जिसके जरीए हम किसी भी इनसान के व्यक्तित्व और स्वाभा का पता लगा सकते हैं इसमें बताया गया है कि जिस दिन बच्चे का जन्म होता है उस दिन के ग्रहों की विशेष्टा उसके शरीर में प्रवेश कर जाती है उसका भाग्य और व्यक्तित्व उस ग्रह के आधार पर ही निर्धारित होता है चलिए जानते हैं कि किस दिन जन्मा बच्चा कितना भाग्यशाली होता है नमबर एक सोमवार का दिन चंद्रमा का होता है इसलिए इस दिन जन्मे बच्चे लोगों का मन चंचल होता है जिन विक्तियों का जन्म सोमवार के दिन होता है ऐसे लोग बुद्धिमान होते हैं ये बहुत शांत सभावाले होते हैं उनकी वानी मधुर और मोहित करने वाली ह यह कई स्वाभाव वाले होते हैं अर्थात सुख हो या दुख सभी स्थिती में यह समान रहते हैं धन के मामले में भी यह भाग्यशाली होते हैं इन्हें सरकार और समाज से काफी मान समान मिलता है नमबर दो मंगलवार के दिन जन्मे लोगों का स्वामी मंगलक रह होता है इस दिन जन्मे बच्चे स्वाभाव से उर्जावान और बहुत ही बहादुर होते हैं ये युद्ध प्रेमी और पराक्रमी होते हैं इस दिन जन्मे लोगों पर हनुमान जी की क्रपा होती है ऐसे ल बातों पर कायम रहने वाले होते हैं इसके स्वाभाव की एक बड़ी विशेष्टा ये है कि यहां अपने कुटुंब का पूरा ख्याल रखते हैं नमबर तीन बुधवार बुधवार का दिन गणपती का माना जाता है शास्त्र के अनुसार बुधवार के दिन जन्मे लोगों पर गणेश बपा की विशेश करपा होती है जो तिशियों के अनुसार इस दिन जन्मे लोग धर्म गरंत में जादा ध्यान लगाने वाले होते है और ये लोग बहुत बुद्धिमान और शांत प्री होते हैं। इनमे छल कपट बिलकुल भी नहीं होता है। बुद्धवार के दिन जन्मे लोग परिस्थितियों के अनुसार अपने आपको उठा लेते हैं। ये लोग बहुत महनती होते हैं। और बातचीत में भी बहुत इनके अच्छे स्वभाव की वज़े से हर कोई इनके करीब आना चाहता है। जिससे भी सच्चा प्यार करते हैं उसे कभी भी धोखा नहीं देते। लोगों के सुख दुख में ये लोग पूरा साथ देते हैं। अच्छे स्वभाव की वज़े से लोग इन्हें अपना सब से करीबी समझने लगते हैं बुद्वार के दिन जन्में लोग हर शेत्र में माहिर होते हैं और अपने काम से लोगों का दिल जीत लेते हैं लेकिन इनमें एक कमी होती है बहुत जल्दी अपने काम से उप जाते हैं इसलिए जादा समय तक किसी भी काम को कर नहीं पाते हैं कई इन्हें दोहरे चरित्र का समझ कर लोग इनका साथ छोड़ देते हैं नमबर चार गुरुवार इस दिन जन्मे व्यक्तियों की राशी धनु या मीन होती है और इनका ग्रह स्वामी ब्रहस्पति होता है गुरुवार को जन्म लेने वाले व्यक्ति बुद्धिमान होते हैं और शुक्रवार के दिन पैदा हुए लोग काफी सुंदर और प्रतिभाशाली होते हैं इनके ग्रह स्वामी शुक्र होते हैं चेतन करने में निपण होते हैं और इनमें कूट-कूट कर नैतिकता भरी होती है नमबर चै शनिवार इस दिन जन्मे लोगों पर अगर दुख भी आए तो ये उसे भी सेहना जानते हैं गंभीर स्वाभाव के होते हैं जिंदगी संघर्ष में होती है लेकिन ये अपनी मेहनत से अपने भाग्य को बदल देते हैं और जो चाहते हैं उसे प्राप्त कर लेते हैं नमबर साथ रविवार रविवार को पैदा होने वाले व्यक प्रतिके होते हैं